ओम नमस्ट शिवाई बंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज शावन सोमवार के दिन मैं आपको शावन सोमवार के वर्त की कथा सुनाने जा रही हूँ बंधों शावन मास में जितने भी सोमवार आएं उन सोमवारों को सब्ली मुष्यों को ब्रत अवश्य करना चाहिए खास कर जो मुष्य भी भगवान शिव शंकर भोलेना से चाहते हैं कि वे उनकी मनुकामना पूरी करें तो वे भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए शावन मास में सोमवार के व्रत आवश्य करें क्योंकि शावन सोमवार के व्रत करने वाले मनुश्य की भगवान शिव हर मनुकामना शिक्र पूरी करते हैं लोग बहुत उत्सुता से शावन मास का इंतजार करते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि भगवान शिव ही एक ऐसे देव हैं जो शिग्र अपने भक्तों से प्रसन हो जाते हैं बंधों सावन मास में व्रत करने वाले पर भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन होते हैं बंधों कोशिश पूरी करें कि शावन सोंवार के व्रत करने वाले मुश्यें बिना नमक के ही भोजन करें और यदी हो सके तो फला हार ही करें बंधों यदी किसी से फला हार के उपर रहा कर रख नहीं किया जाता तब वे बिना नमक का भोजन ग्रहन करें और यदी बिना नमक के भी नहीं रहा जाता तो वे नमक खाकर एक समय भोजन करके रख कर सकते हैं बंधों जैसे भी आपका श्रीर आपको इजाजते उसी प्रकार व्रत करें बंधों व्रत करने वाले मुश्य को भगवान शिव की पूजा अरादना आवश्य करनी है शिवाले में जाकर भगवान शिव को कच्चा दूद चढ़ाएं गंगा जल चढ़ाएं और साथ ही फूल बेल पत्र धतूरा आपके फूल फल और दक्षिना साथ ही अखंडे चावल भगवान को अरपित करें और भगवान को पंचामरत भी आवश्य चढ़ाएं पूजा करने के बाद भगवान शिव की कथा सुने या कहें और फिर आति करें बंधों आति कपूर के साथ करेंगे तो आपको अधिक फल की प्राक्ति होगी बोलो शिवशंकर भोले नात कीजै प्राचीन काल में एक धनी व्यक्ति था जिसके पास सभी प्रकार की धन दोलत और शोहरत थी प्रंतु दूरभाग्यवश उसके कोई संतान ना थी इस बाग का दुख उसे हमेशा स्ताता था लेकिन वह और उसकी पत्नी दोनों सच्चे श्विभगत थे दोनों ही श्व की अरादना में सोमवार को ब्रत रखने लगे उनके सच्ची भगती को देकर मा पार्वती ने श्विभ भगवान से उन दोनों दमपती की सूनी गोद को भरने का अग्रह किया परिनाम सुरूप श्व के आशिरवा से उनके घर में उत्र ने जनम लिया लेकिन बालक के जनम के साथ ही एक आकाशवानी हुई यहें बालक अल्प आयू होगा और बारे साल की आयू में इस बालक के मृत्ति हो जाएगी इस भविश्यवानी के साथ उस व्यक्ति को पुत्र प्राप्ति की अधिक खुशी ना होगा उसने अपने बालक का नाम अमर रखा जैसे जैसे अमर थोड़ा बड़ा हुआ उस धनी व्यक्ति ने उसको शिक्षा के लिए काशी भेजना उचित समझा उसने अपने साले को अमर के साथ काशी भेजने का निश्य किया अमर अपने मामा जी के साथ काशी की ओर चल दिये रास्ते में उन्होंने जहां जहां विश्राम किया वहां वहां उन्होंने ब्रहामनों को दान दक्षना दी चलते चलते वे एक नगर में पहुँच गए जहां पर एक राजकुमारी के विवाहा का समारो हो रहा था उस राज कुमारी का दुला एक आख से काना था यह बात दूले के परिवार वालों ने राज परिवार से छिपा कर रखी थी उन्हें इस बात का डर था यह बात अगर राजा को पता चल गई तो यह शादी नहीं होगी इसलिए दूले के घर वालों ने अमर से जूट मूट का दूला बनने का अग्रह किया और वहें उनके अग्रह को मना ना कर सका इस प्रकार उस राज कुमारी के साथ अमर की शादी होगी लेकिन वह उस राज कुमारी को धोखे में नहीं रखना चाहता था इसलिए उसने राज कुमारी की चुन्री में इस घटना करम की पूरी सच्चाई लिख दी राज कुमारी ने जब अमर के उस संदेश को पढ़ा तब उसने अमर को ही अपना पती माना और काशी से वापस लोटने तक उसका इंतजार करने को कहा अमर और उसके मामा वहां से काशी की चल दिये समय का पईया आगे बढ़ता रहा उधर अमर हमेशा धार में कारियों में लगा रहता था जब अमर ठीक बारें वर्श का हुआ तब है शिव मंदिर में भोले बाबा को बेल पत्ते चड़ा रहा था उसी समय महा यमराज उसके प्रान लेने के लिए आए लेकिन इससे पहले भगवान शिव ने अमर की भक्ति से प्रसन होकर उसे दिर्ग आयू होने का वर्दान प्रदान किया परिनाम सुरूप यमराज को खाली हाथ लोटना बड़ा बाद में अमर काशी से शिक्षा प्राप करके अपनी पत्नी के घर पहुँचा तब राजकुमारी ने अपने पिता से कहा हे पिता जी यही मेरे पती हैं जिनके साथ उस राद मेरी शादी देखी उसके पिता ने राजकुमारी को अमर के साथ विदा किया और अमर उसके मामा जी और राजकुमारी तीनों अपने घर वापिस लोट आये जब अमर के माता पिता ने उसे जिवित देखा तो उनकी प्रसंता का कोई ठीकाना ना रहा सो बंधों यह है शावन के सोवार व्रतों की महिमा जैसे कि अमर की आयू सिरफ बारे साल थी और उसके माबाब के ज़ारा शावन सोवार के ब्रत किये जाने पर भगवान शिव ने अमर को दिरफ आयू होने का वर्दान दिया बोलो शिव शंकर भोली नात कीजै एम नमाष देते अमर की आए्यंग लॲुुुुूॉ Um namason व leb का अ ओम नमाश्षिवाई, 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 ओम ओम नमाश्षिवाय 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 ओ ओम नमाश्षिवाई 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 प्यूम् नमा्षिँ हाय। ओ नम नमाश शिवाय। ओम्नमाईष छीवाई अम्नमाईष छीवा centigrade ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद